नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस समय जो खबर आ रही है वो दरअसल यूपी के एमएलसी चुनाव से जुड़ी हुई है। uttar pradesh विधानसभा चुनाव में जहां BJP ने प्रचंड बहुमत के साथ अपनी सरकार एक बार फिर से uttar pradesh में बनाई, तो वहीं इस बार एमएलसी इलेक्शन में भी 36 में से 33 सीटों पर BJP ने जीत हासिल की है। आज़ादी के बाद से ऐसा पहली बार हुआ है जब सदन में किसी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिली हो और करीब 40 साल के बाद ऐसा हुआ है जब दोनों सदनों में एक ही दल ने जीत हासिल की हो, पूर्ण बहुमत हासिल की हो। आपको विस्तार से बताते हैं कि एमएलसी इलेक्शन में किसकी जीत हुई और किसकी हार। अगर सपा की बात करें तो सपा का एक भी प्रत्याशी इसमें अपनी जीत दर्ज नहीं करा सका। वहीं बात जहां Yogi आदित्यनाथ ने सभी नवनिर्वाचित सदस्यों को ट्वीट करके बधाई दी, तो वहीं मुलायम सिंह यादव की बहू और हाल ही में BJP में शामिल हुई अपर्णा यादव ने भी ट्वीट करके सभी नवनिर्वाचित सदस्यों को इस जीत के लिए बधाई दी है। साथ ही उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि uttar pradesh के विधान परिषद चुनाव में भाजपा की प्रचंड विजय ने पुनः स्पष्ट कर दिया है कि आदरणीय प्रधानमंत्री narendra modi जी के कुशल मार्गदर्शन एवं आदरणीय Yogi आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में प्रदेश की जनता प्रखर राष्ट्रवाद, विकास तथा सुशासन के साथ है। आपको बता दें, जिस तरीके से 2017 के बाद से Yogi आदित्यनाथ प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, तो वही 2022 में भी एक बार फिर से BJP ने CM yogi के चेहरे पर चुनाव लड़ा और uttar pradesh में जीत हासिल की। शपथ लेने के बाद से ही जिस तरीके से Yogi आदित्यनाथ का कड़ा एक्शन रहा, अपराधियों के खिलाफ जिस तरीके से जीरो टॉलरेंस की नीति रही और उन्होंने बढ़ चढ़कर जिस तरीके से कानून व्यवस्था प्रदेश की थी उसको संभाला, उससे लोगों ने साफ देखा कि कैसे जो भाजपा शासन कर रही है वो काफ़ी अच्छा है। और जहां विधानसभा चुनाव में भाजपा को प्रचंड जीत हासिल करवाई, तो वहीं अब ठीक एक महीने बाद आज 12 अप्रैल को एमएलसी चुनाव का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया और इसमें भी BJP को पूर्ण बहुमत मिली है और ऐसा पहली बार हुआ है, यानी कि 40 सालों में ऐसा पहली बार हुआ जब दोनों सदनों यानी कि विधानसभा में और विधान परिषद में एक ही पार्टी का जो बहुमत है वो पूर्ण बहुमत के साथ अपनी पार्टी ने बना रखा है। और ये कहीं ना कहीं एक ऐसी बात हो गई कि जो BJP है लगातार जीत हासिल कर रही है, चाहे बाद प्रधानी के इलेक्शन की करें, विधानसभा के इलेक्शन की करें या फिर विधान परिषद की करें। और जिस तरीके से बाबा का बुलडोजर यानी कि CM yogi आदित्यनाथ का बुलडोजर चल रहा है अपराधियों के प्रति, वो भी उनके सख्त रवैये को दिखाता है। जिस तरीके से एक महीने हो गए हैं सरकार बने हुए और जिस 25 तारीख को उन्होंने शपथ ग्रहण किया उसके अगले दिन ही उन्होंने कई तरीके के तमाम फैसले लिए, जिसमें से उन्होंने एक फैसला ये भी लिया कि हर मंत्री को 100 दिन का टारगेट दिया गया जिसमें कि वो अपना काम पूरा करेंगे और 100 दिन के भीतर वो सीएम योगी आदित्यनाथ को प्रेजेंटेशन देंगे और अपनी सारी चीज़ें बताएंगे कि उन्होंने अपने मंत्रिमंडल में क्या-क्या किया है। तो इस तरीके से सिलसिलेवार चीज़ें शुरू हो चुकी हैं और जो योगी आदित्यनाथ का कड़ा एक्शन है वो देखने को मिला, जहां, आ, सपा के एक विधायक ने ये बोला था कि अब हमारे विधानसभा में लोग ज़्यादा हो गए हैं, विधायक ज़्यादा हो गए हैं, तो अब सीएम योगी आदित्यनाथ हमें कुछ नहीं बोल सकते और अगर बोलते भी हैं तो अब गोलियां चलेंगी, यानी कि अगर उनकी बोली चलती है तो हमारी गोली चलती है। इस पर भी सीएम योगी ने सख्त एक्शन लिया था और उनका जो पेट्रोल पंप था उसे अवैध पाया गया और उस पर बुलडोज़र चला दिया गया। तो इससे साफ जाहिर होता है कि अपराधी चाहे आ, कोई बहुत बड़ा बाहुबली हो, चाहे वो मुख्तार अंसारी हो, अतीक अहमद हो या फिर कोई बड़ा नेता ही क्यों ना हो, अगर वो अपराध करता है, अवैध संपत्ति है उसकी, तो उसके खिलाफ बुलडोज़र की कार्रवाई ज़रूर होगी और uttar pradesh को सुव्यवस्थित सुशासन के रास्ते पर और एक राष्ट्रवाद बनाने का जो सिद्धांत लेकर चल रहे हैं pm modi और योगी, उसको ज़रूर जो सपना है उसको पूरा करने का ये जो BJP का रूप है उसको ज़रूर साकार करना है। आपको बता दें, uttar pradesh के विधान परिषद के चुनाव परिणामों में भारतीय जनता पार्टी ने इतिहास रचते हुए 36 में से 33 सीटों पर जीत हासिल की है। ऐसा पहली बार हो रहा है जब विधानसभा के साथ-साथ किसी पार्टी को विधान परिषद में भी बहुमत हासिल हुआ हो। प्रमुख विपक्षी दल Samajwadi Party चुनाव में मुकाबले में ही नहीं दिखी, वहीं पार्टी को एक भी सीट पर जीत हासिल नहीं कर सकी। वहीं तीन निर्दलीय उम्मीदवारों ने भी जीत हासिल की है। प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी BJP की जीत पर बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि uttar pradesh के उच्च सदन के लिए नवनिर्वाचित सभी सदस्यों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। आज uttar pradesh के स्थानीय प्राधिकरण विधान परिषद चुनावों में भाजपा की प्रचंड विजय ने पुनः स्पष्ट कर दिया है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी के कुशल मार्गदर्शन एवं नेतृत्व में प्रदेश की जनता राष्ट्रवाद, विकास एवं सुशासन के साथ है। आपको बता दें कि शाहजहांपुर पीलीभीत एमएलसी सीट पर भी भाजपा ने कब्जा किया है।
भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर सुधीर गुप्ता ने यहां से जीत दर्ज कराई है। सपा एमएलसी एवं प्रत्याशी अमित यादव रिंकू लंबे अंतर से चुनाव हार गए। विधानसभा चुनाव 2022 में सपा प्रत्याशी के भाई पूर्व विधायक राजेश यादव शाहजहांपुर की मीरानपुर कटरा विधानसभा से करीब 300 वोट के मामूली अंतर से हारे थे। वहीं गोरखपुर महाराजगंज प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र से विधान परिषद चुनाव में BJP ने सीपी चंद 4432 वोटों से विजयी हुए। फर्रुखाबाद इटावा सीट से BJP के प्रांशु दत्त द्विवेदी ने जीत हासिल की है। वहीं चार हजार एक सौ उनतालीस मत BJP को मिला है। साथ ही सपा से हरीश यादव को मात्र छह सौ छप्पन मत मिले। इधर कानपुर फतेहपुर सीट से BJP के अविनाश सिंह चौहान ने जीत दर्ज कराई है। उनको 4619 मत मिले हैं। सपा के दिलीप सिंह ने दो सौ उनतीस मत मिले हैं। रायबरेली सीट पर सपा को चुनावी मैदान में उतरे वीरेंद्र यादव को BJP प्रत्याशी दिनेश प्रताप सिंह ने करारी मात दी है। लखनऊ उन्नाव सीट पर BJP के उम्मीदवार रामचंद्र प्रधान की जीत हुई है। यहां Samajwadi Party के निवर्तमान विधान परिषद सदस्य सुनील सिंह साजन अपनी सीट तक नहीं बचा पाए। रामचंद्र प्रधान को यहां बानवे फीसदी वोट मिले हैं। सपा प्रत्याशी डॉक्टर काफिल खान को भी हार का सामना करना पड़ा है। आपको बता दें, मुरादाबाद, शाहजहांपुर, बरेली, लखनऊ, सीतापुर, रायबरेली, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, बहराइच, गोंडा, बाराबंकी, अयोध्या, बस्ती, देवरिया, आजमगढ़, गोरखपुर, बलिया, गाजीपुर, जौनपुर, वाराणसी, प्रयागराज, फतेहपुर, फर्रुखाबाद, झांसी, आगरा, मेरठ और सहारनपुर को मतगणना केंद्र बनाया गया था। uttar pradesh में खाली एमएलसी की 36 सीटों पर 27 सीटों के लिए शनिवार यानी कि 9 अप्रैल को मतदान हुआ था। आपको बता दें, स्थानीय प्राधिकारी निर्वाचन क्षेत्र की 35 निकाय सीटों पर 36 सदस्यों का चुनाव की प्रक्रिया 4 फरवरी को शुरू हुई थी, मगर यूपी विधानसभा चुनाव 2022 के चलते इस प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया गया था। 25 मार्च तक इस चुनाव के लिए नामांकन जमा किए गए। 36 सीटों में से 9 पर भाजपा के सदस्य निर्विरोध निर्वाचित घोषित हुए हैं। शेष 27 सीटों पर चुनाव हुआ था। वहीं बात करें पहले प्रधानी, फिर विधानसभा चुनाव और अब एमएलसी चुनाव में जिस तरीके से बार-बार Akhilesh Yadav की यूपी में करारी हार हो रही है, उससे साफ जाहिर होता है कि यूपी में समाजवादी का सुपड़ा पूरी तरीके से साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें कि एमएलसी इलेक्शन में जहां खुद मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ गए थे अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए, तो वहीं Akhilesh Yadav ये कहते हुए मताधिकार का उन्होंने प्रयोग नहीं किया था कि उनके कोई भी प्रत्याशी वहां से नहीं खड़े हैं और उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया। आपको बता दें कि इससे पहले Akhilesh Yadav ने ये कहा था कि जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में चीज़ें हुई हैं उसी तरीके से एमएलसी इलेक्शन में भी चीज़ें हो रही हैं, यानी कि ईवीएम की गड़बड़ी हो रही है, जो चुनाव आयोग है वो गड़बड़ी कर रही है। आपको बता दें कि Samajwadi Party के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से एक पत्र जो है उसको शेयर किया गया था और इसमें ये दिखाया गया था कि Samajwadi Party ने निर्वाचन आयोग से शिकायत की है और उन्होंने ये भी कहा कि कई जगहों पर जिस तरीके से एमएलसी चुनाव हुए हैं वहां पे गड़बड़ी की गई है। बूथ कैप्चरिंग का आरोप BJP पर Samajwadi Party के लोगों ने लगाया था, लेकिन मतगणना होने के बाद एक बार फिर से साबित हो गया है कि विधानसभा 2022 में जिस तरीके से BJP ने प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाई, ठीक उसी तरीके से एमएलसी चुनाव में भी भाजपा को पूर्ण बहुमत हासिल हुआ है, यानी कि 36 सीटों में से 33 सीटें BJP के खाते में गई है। वहीं बात करें तो ऐसा पहली बार हुआ है, 40 साल में ऐसा पहली बार हुआ है जब दोनों ही सदनों में किसी एक पार्टी को पूर्ण बहुमत के साथ जीत हासिल हुई हो। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।